संपूर्ण बैबल में आदम ही वो एक मात्र इंसान है जो बच्चे के जैसा पैदा नहीं हुआ था याने की मा के गर्ब से पैदा नहीं हुआ था पर रुक ये सिर्फ आदम ही नहीं हवा भी बच्चे की तरह पैदा नहीं हुई थी मा के गर्ब से पैदा नहीं हुई थी तो जब वो बनाए गए तो असल में उनकी उम्र क्या थी उत्पत्ति उसके दूसरे ध्याए में हमें इस रचना की डीटेल को देखने को मिलता है जब परमेशवर ने आदम को गहरी नीन में सुला कर हवा को रचा था दूसरे ध्याए के साथ रचन में लिखा है कि आदम को भूमी की मिट्टी से रचा गया और उसमें परमेशवर ने अपनी श्वास को फूख दिया और छटवे दिन ही आदम को गहरी नीन में सुला कर परमेश्वर्ण ने उसकी पसली को निकाला और उस पसली में से हवा को बनाया जिसके विशय में हम उत्पर्ति उसके दूसरे अध्याय 21 और 22 में पढ़ते हैं साइंस ने भी से मान लिया है कि इनसान एविलूश्वर्ण से नहीं बलकि एक माता और पिता से ही आये हैं जिसे हमने हमारे पिछले वीडियोस में से एक में बड़े डीटेल में समझाया है आदम और हवा को परमेश्वर्ण ने नर और नारी करके कहा था बुलाया था असल में परमेश्वर्ण नर और नारी को आदमी नाम से पुखारा करता था आदम ने नारी को हवा का नाम दिया परमेश्वर्ण ने नहीं आदम और हवा एक ही दिन बनाए गए थे और उनका शरीर एक ही उम्र के धाचे का बनाए गया था याने कि वो दोनों की उम्र एक ही थी परन तु जब वो बनाए गए थे तो इनसानी शरीर के मताबिक उनकी उम्र क्या थी क्योंकि वे तो बच्चों के जैसे पैदा नहीं हुए थे बाइबल में ऐसी कड़ी हैं जिसको हम जोड़ कर समझ कर ये पता लगा सकते हैं कि उनकी सही उम्र क्या थी बाइबल में सिर्फ तीन ही ऐसे लोग है जो सीधे पवित आत्मा के द्वारा बनाए गए आदम, हवा और येश्मसी येश्मसी ने जगत के लिए यानि कि हमारे लिए जनम लिया था यहना उसके तीसरे अध्या और सोलवे वचन में लिखा है कि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना एक लौता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश नहो परंतु अनंत जीवन को पाए यहाँ पर परमेश्वर ने जो जगत के विश्वास में बात करी है वो जगत और कोई नहीं वो हम ही है याने की इनसान चुकि इनसान ही है जो परमेश्वर की हर एक प्लैनिंग का केंद्र बिंदू रहे है जब से प्रित्वी की नीव रखी गई तब से येशु मसी जब इस धरती पर आए उन्होंने हर एक चीज एकदम सटीकता से बारीकी से ध्यान में रख कर करीं कि सारी बाते इंसानों से जुड़ी होनी चाहिए हमने अपने पीछले वीडियो में दिखाया था कि येशु मसी क्यों बैतलहम में जनम लिये और क्यों उन्होंने गोलगोता में क्रूस पर अपने जान दी जब हम बाइबल को ध्यान से पढ़ते हैं तो हम बहुत ही महत्व पून बाते समझते हैं परमेश्वर के विक्तित्व के बारे में कि कैसे परमेश्वर हम से जुड़ी हुई हर एक बारीक चीज़ को अपने वचनों में दर्शाते हैं इसी रिती से हम समझ सकते हैं कि येश्व मसी की मिनिस्ट्री भी कोई महत्व यानि की कुछ इंपॉर्टन्स जरूर छुपाए हुए होगी पॉलस ने पहले करुंतियों उसके पंद्रवे अध्याय और पैतालेसवे वचन में बताया था कि येश्व मसी ही दूसरे और आखरी आदम है आदम से जोड़कर पॉलस ने बहुत गहन बातों को हमारे सामने खोल कर रख दिया है आदम जो परमेश्वर के वचन याने की येश्व मसी का सबसे पहला और सबसे प्यारी रचना थी येश्व मसी ने उसके उपर आई हुए हर एक दुख के लिए एक भवश्वानी कर दी थी कि जो कुछ उसके पर आया है उसी थरीके से येशु मसी भी जब इस दुनिया पर आएंगे तो सब कुछ सहेंगे येशु मसी का आदम के साथ तुलना करना या कंपेर करने के पीछे बड़ा कारण है उन में से एक बात दूसरे और आखरी आदम याने की येश्व मसी की मिनिस्ट्री से जुड़ी है और वही आदम की उम्र को दर्शाती है येश्व मसी ने जब बबतिस्मा लिया तो वो ठीक 30 साल के थे वो चाहते तो किसी भी उम्र में बबतिस्मा ले सकते थे 25 में, 27 में, 28 में किसी भी उम्र में परन्तु उनका 30 की उम्र में बबतिस्मा लेने का मिनिस्ट्री चालू करने का एक ताथ पर ये था कि वो दर्शाना चाहते थे कि आदम और हवा की जो लगभग उम्र थी जब वो बनाए गए थे तो वो कितनी थी इसलिए हम देखते हैं कि उत्पत्ते उसके दूसरे अध्याय और छटवे वचन में मिट्टी गीली हुई और फिर पुतला बनाया गया और उसमें आत्मा जो की पवित्र थी उन्डेली या डाली गई उसी रीती को दर्शाते हुए येश्व मसी ने पूरा डूब कर अपने आपको पूरा गीला खरके बबतिसमा लिया और उसके तुरंत बाद पवित्र आत्मा कबूतर की नाई उन पर उतरते देखी गई ठीक उसी तरह जिस तरह गीला खरके आदम को बनाया गया परमेश्वर ने अपनी श्वास यानि की पुवित्र आत्मा उसमें डाली इसका मतलब स्पष्ट है कि आदम और हवा जब रचे गए तब उनकी मानवी उम्र लगभग 30 साल के करीब थी और इससे हम नई श्रिष्टी होने के वच्णों को भी गहराई से समझ और देख सकते हैं कि जो मसी में है वो एक नई श्रिष्टी है पुराना सब बीत गया देखो अब सब नया हो गया है निकोदिमस को येश्व मसी ने फिर से जनम लेने की एक बात गही थी अगर हम गंभीरता से परमेश्वर के वच्णों को पूरी तरह से अच्छे से सबज कर बबतिस्मा लेते हैं तो परमेश्वर हमें उस आदम के जैसे बनाता है जैसा कि वो पाप में गिरने के पहले था अगर आपका बबतिस्मा नहीं हुआ है तो इसको गंभीरता से ले और परमेश्वर को अपने जीवन रुपी आत्मा को नया खरने का मौका दे और अगर आपका बबतिस्मा हो चुका है जब तक आप जीवित है परश्यताप और प्रात्ना आपको वो आग का बबतिस्मा दे के नया बनाने में सक्षम है